हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NCERT note special में। आज हम आपके लिए जो वीडियो लाए हैं ये चैप्टर नंबर थर्टीन है, जिसका नाम है कार्बनिक पदार्थ बहुलीकरण। तो कार्बनिक कंपाउंड एंड पॉलीमराइजेशन, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इससे पहले बारह जो चैप्टर हैं वो हम आपको करवा चुके हैं। ये जो पीछे एग्जाम में आए हुए हैं एच एस एस सी में, उनको इकट्ठा करके वीडियो बनाया गया है, उनका संपूर्ण हल हम आपके लिए लाए हैं। तो अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि हर बार एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम है कार्बनिक पदार्थ व बहुलकीकरण, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, मादक पेय पदार्थ सामान्यतः बनाए जाते हैं, किससे बनाए जाते हैं? ये बनाए जाते हैं एथेनॉल से। एथेनॉल क्या है? यह अल्कोहल समूह का पदार्थ है। औद्योगिक स्तर पर इसे शीरा के किण्वन से बनाया जाता है। इसका प्रयोग शराब, परफ्यूम, पॉलिश, पारदर्शक साबुन इत्यादि बनाने में किया जाता है। तो किसका उपयोग होता है? एथेनॉल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फलों को कृत्रिम तरीके से पकाने के लिए उपयोग आने वाली गैस है, कौन सी है? एसिटिलीन। एसिटिलीन का फार्मूला है सी टू एच टू। सर्वप्रथम इसे अमेरिका वैज्ञानिक विल्सन ने बनाया था। किसने? विल्सन ने। यह कपूर बनाने, ल्यूसाइट विषैली गैस बनाने में भी प्रयोग होता है। इसे कैल्शियम कार्बाइड, कैल्शियम कार्बाइड पर जल की अभिक्रिया द्वारा बनाया जाता है एसिटिलीन को, ठीक है। थर्मोकोल किससे बनाया जाता है? तो ये बनाया जाता है पॉलीस्टाइरीन से। वास्तव में थर्मोकोल का दूसरा नाम ही पॉलीस्टाइरीन है। यह स्टाइरीन फार्मूला है C six H five C H C H two, ठीक है। एककों के बहुलकीकरण से बनाया जाता है। प्रयोग विद्युत रोधी के रूप में खिलौने, रेडियो, टीवी, कैबिनेट, कुंदों आदि बनाने में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर का एक उदाहरण है, कौन सा है? बैकेलाइट। क्या है? क्रॉस लिंक्ड या नेटवर्क पॉलीमर। इन पॉलीमर में एकक अन्य एकक से जुड़कर एक तीन विमीय जाल का नियम, जाल का निर्माण करते हैं। ये पॉलीमर काफ़ी मजबूत, भंगुर, कठोर माने जाते हैं। उदाहरण जैसे बैकेलाइट, ग्लाइप्टल, मेलामाइन, फॉर्मेल्डिहाइड पॉलीमर इत्यादि, ठीक है। वल्की जो वल्कनीकरण एक क्या है? यह सल्फर के साथ गर्म करते हुए कठोरीकरण की प्रक्रिया, ठीक है, उसको बोलते हैं वल्कनीकरण। प्राकृतिक रबड़ को सल्फर के साथ मिलाकर गर्म करने की क्रिया ही वल्कनीकरण कहलाती है, ठीक है। काफी बार एग्जाम में पूछा है, रबड़ को सल्फर के साथ मिलाने की प्रक्रिया कौन सी है? वल्कनीकरण।
इसके बाद रबड़ एक निश्चित आकार ग्रहण कर लेता है। मीथेन फार्मूला है सी एच फोर, एक खालिस्तान के आकार का होता है। किसके आकार का? चतुष्फलक होता है ये, टेट्राहेड्रल, ठीक है। निम्न में से कौन सी गैस सिगरेट लाइटरों में भरी जाती है? तो ये ब्यूटेन होती है। ब्यूटेन रसोई गैस में इस्तेमाल की जाती है, डिओड्रेंट में भी इस्तेमाल होती है, सिगरेट लाइटरों में भी प्रयोग की जाती है। कृत्रिम रूप से फलों को पकाने के लिए की जाने वाली एसिटाइलिन है, पहले ही बता चुके। उसके बाद प्राकृतिक रबड़ किसका बहुलक है? तो ये आइसोप्रीन का है। प्राकृतिक रबड़ ये isoprene C five H eight अर्थात two methyl one three butadiene का बहुलक है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेंटेन के तीन आइसोमर होते हैं, कौन से कौन से? एन पेंटेन, आइसोपेंटेन, नियोपेंटेन, ठीक है। आइसोमर देखिए यहाँ पे क्या होते हैं, ऐसे पदार्थ जिनका सूत्र समान हो परंतु अणुओं का स्थान बदल जाए और उनके गुण स्वभाव प्रकृति में बदलाव हो जाए, उन्हें बोलते हैं आइसोमर, ठीक है। एसिटिक अम्ल में कौन सा क्रियात्मक समूह पाया जाता है? तो सी डबल ओ एच एसिटिक अम्ल में होता है, ठीक है। उनके लास्ट में क्या मिलेगा आपको? सी डबल ओ एच। जैसे देखिए एसिटिक अम्ल, एथेनिक अम्ल भी कहा जाता है इसको। यह रंगहीन तरल होता है, सूत्र है इसका C H three C double H, तो लास्ट में क्या है? सी डबल ओ एच, ठीक है। फॉर्मल्डिहाइड सामान्य रूप से किस नाम से प्रसिद्ध है? तो फॉर्मल्डिहाइड है फॉर्मेलिन के नाम से, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, फॉर्मल्डिहाइड का फार्मूला क्या है? सी एच टू ओ और I I U P S C name है इसका मेथिनल, ठीक है। नेल पॉलिश रिमूवर में होता है, क्या होता है? एसीटोन। एसीटोन क्या होता है ये पढ़ लीजिए यहाँ पे। एसीटोन नेल पॉलिश रिमूवर में प्रयोग किया जाता है। यह रिमूविंग कार्य को सुगम बनाता है परंतु त्वचा के लिए नुकसानदायक भी है, ठीक है। एसीटोन नेल, ठीक है, एसीटोन है ये नेल पॉलिश रिमूवर। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में यहाँ पे बहुत सारी एनसीईआरटी की वीडियो जो आपके लिए हरियाणा पुलिस के लिए महत्वपूर्ण होंगी वो डाली जाएंगी। तो चैनल के साथ ज़रूर बने रहें और आपका इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।